सो हेलो दोस्तों यार, कैसे हैं सब? I hope सब बढ़िया से होंगे। हाजिर हूं एक नई वीडियो लेके जिसमें बात करेंगे आज TVS Ntorq race XP जो हाल ही में मॉडल लॉन्च हुआ दो से तीन हफ्ते पहले, और इसकी डिलीवरी इस स्कूटर को खरीदने भी जा रहे हैं आज। इसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे, कितना प्राइस रहा इसका और ये स्कूटर का फर्स्ट इंप्रेशन कैसा रहा। एक्टिवा 125 एविएटर या फिर सुजुकी बर्गमैन यूज़ करने के बाद अभी ntorq जैसे ही हमने राइड किया या इसकी आउटर बॉडी, हर एक चीज़ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर बात करते हैं यहाँ पे टीवीएस की, तो बहुत ज़्यादा धन्यवाद कि ये कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने प्रोडक्ट में चेंजेस करते रहते हैं। अगर इस स्कूटर की बात करें तो बी एस सिक्स में जब ये लॉन्च हुआ था उस टाइम पे पावर थोड़ी सी कम थी, लेकिन अभी जब racexp edition में इन्होंने पावर को भी बढ़ाया है, हालांकि प्राइस थोड़ा सा और आ, मतलब हो गया है राइज, लेकिन यहाँ पे आपको फीचर्स भी मिल रहे हैं। अगर स्कूटर की मार्केट की बात करें तो इंडिया में दो से तीन साल पहले इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी, इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं था। कोई भी स्कूटर अगर आप लेते थे वो उसको एक्टिवा ही कहा जाता था, लेकिन आज की डेट में बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो चुका है और हर एक कंपनी अपने प्रोडक्ट के लिए कोशिश करती है कि कस्टमर हमारी तरफ खींचे चले आएँ। और ये बात TVS Ntorq पे टीवीएस वालों ने बहुत ही अच्छी की कि चाहे वो वन सिक्सटी फोर भी है, इनकी bike वगैरह है या फिर स्कूटर है, चेंजेस करते रहते हैं। अभी पहुंच चुके हैं हम सोलन नारंग नारंग टीवीएस में, और अगर आप हिमाचल में हैं कहीं से भी आपको ये स्कूटर अवेलेबल नहीं होगा। मैंने हर जगह कोशिश कर ली थी, तो फाइनली मैं सोलन से इसकी डिलीवरी यहाँ से ले रहा हूँ। और जैसा कि आपको इसके डिज़ाइन आउटर बॉडी का पता ही है, वैसे तो थोड़े से चेंजेस यहाँ पे बाहर की आउटर बॉडी में जो स्टिकरिंग या फिर कहना चाहूँगा थोड़ा सा कलरिंग ट्राई कलर में अब ये आ रही है, बाकी तो आपको हार्डवेयर में सारी चीज़ें वही मिलेंगी। और यहाँ पे अगर मैं इस स्कूटर के मतलब कंफर्टेबल की बात करूं तो मेरे जैसा बंदा, जैसे पाँच फुट नौ इंच मेरी हाइट है, उसको थोड़ा सा ये लगेगा कि बिल्कुल कॉम्पैक्ट सा साइज़ है, लेकिन अगर आपका ये पहला स्कूटर है और थोड़ी सी कम हाइट के हैं आप तो बेस्ट रहेगा आपके लिए। मुझे तो ये थोड़ी सी मतलब सुजुकी बर्गमैन यूज़ करने के बाद ये बच्चा सा लग रहा था ये स्कूटर, लेकिन अगर जैसे कि मैंने कहा कि फ़र्स्ट टाइम आप ये ले रहे हैं तो बेस्ट रहेगा। यहाँ पे टोटल प्राइस की बात करें तो एक लाख छः हज़ार के करीब स्कूटर ये मिला, जिसका एक्स शोरूम प्राइस बानवे हज़ार के करीब था। और बाकी आप लगा सकते हैं कि जैसे में इंश्योरेंस आ गया, उसके बाद आरटीओ का आ गया, तो ये सारी चीज़ें जो हैं टोटल मिला के एक लाख छः हज़ार के करीब ये स्कूटर। हालांकि मेरी bike जब मैंने ख़रीदी थी तो पचानवे एटी सेवन थाउजेंड सत्तासी हज़ार के ऑन रोड मुझे मिल गई थी, और अभी जो प्राइस देखे स्कूटर के भी काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आप दोस्तों इसका कंपैरिजन और जो स्कूटर हैं मेरे पास अवेलेबल, एक्टिवा 125 एविएटर या फिर अगर सुजुकी बर्गमैन, सबसे कंपेयर करेंगे इसका राइडिंग जो एक कैसा रहा इसका एक्सपीरियंस, सारी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्या क्या इसके साथ एसेसरीज आई। फिलहाल के लिए ये एक डिलीवरी की वीडियो थी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अगर कार में हैं तो सीट बेल्ट पहनिए और अगर bike पे हैं तो हेलमेट ज़रूर पहनिए।